हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में होता क्या है हमारा, सबसे पहले हम V और V डैश दो वेक्टर स्पेस लेते हैं और इन दोनों की आपस में मैपिंग करवाते हैं। और यदि इन दोनों की mapping a mapping T V to V dash is a linear transformation if, कि ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगी कब, कि हम एक तो क्या करें, वेक्टर स्पेस से दो एलिमेंट लें यू और वी, वेक्टर स्पेस वी से, हालांकि वी और वी डैश दोनों वेक्टर स्पेस हैं, और अल्फ़ा बीटा हम एक फील्ड के दो एलिमेंट लें और आपस में क्या करें, अल्फ़ा का स्केलर मल्टीप्लिकेशन करें यू के साथ, बीटा का स्केलर मल्टीप्लिकेशन करें वी के साथ, और इनका आपस में लीनियर कॉम्बिनेशन ले alpha U plus beta V, और इनका यदि मैपिंग निकालें टी मैपिंग, तो इक्वल टू वो किसके आ जाए, alpha T U plus beta T V. यानी कि होगा क्या, यदि यहाँ पे अल्फ़ा कॉमन आके टी यू आ जाए और बीटा कॉमन आके टी वी आ जाए, इस तरीके की जो मैपिंग होती है वो हमारी क्या होती है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। और अगेन दूसरी मैपिंग क्या होती है, यदि इसका स्केलर मल्टीप्लिकेशन के हम मैपिंग निकालें तो वो किस में कन्वर्ट हो जाए, alpha into T U, U की हमारी मैपिंग में कन्वर्ट हो जाए और अल्फा इसका एक तरीके से स्केलर मल्टीप्लाई में आ जाए। यहाँ पे अल्फा हम जानते हैं फील्ड से आता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे हमने एक वेक्टर स्पेस लिया आर टू ओवर आर, यानी कि टू डायमेंशनल मतलब टू टपल का हमने वेक्टर स्पेस वी ले लिया और वी डैश दूसरा वेक्टर स्पेस लिया थ्री टपल का। मतलब बात क्या है कि जो हमारे एक्स में एलिमेंट है वो तो टू टपल टाइप है, एक्स कोमा वाई जय दो आते हैं, और वी डैश में जो एलिमेंट है X comma Y comma Z three, three tuple type के हैं, क्योंकि यहाँ पे थ्री है। तो हमारा ये मैपिंग हो गई। तो टी एक्स वाई हमें मैपिंग दे रखी है X plus Y comma X minus Y comma zero, then T is linear transformation. तो यानी कि हमारी ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दिखा दे दिखा देगा इसे। हालांकि हम प्रूफ हमारी बुक्स में दिया होता है, BSc की बुक्स में, हम इसे बेसिकली करेंगे क्या, जो हमारी alpha U plus beta V property है, एक्स कोमा वाई यू की जगह X one comma Y one, B V की जगह X two comma Y two लेंगे, पहले एलिमेंट पहले के साथ, दूसरा एलिमेंट दूसरे के साथ। तो इस तरीके से हम फिर इसके हिसाब से इसे ओपन करेंगे, पहला और दूसरा एलिमेंट को एक्स और वाई मान लेंगे, एक बार उन्हें ऐड करेंगे, दूसरी बार उन्हें माइनस करेंगे, और फिर उनका अल्फा को एक साथ ले लेंगे और बीटा को एक साथ, बीटा वाले एलिमेंट को। तो हमारी ये मैपिंग आ जाती है। ये हम क्योंकि हमारी CSIR NET में इसकी प्रूफ कभी पूछा नहीं जाता, तो इस वजह से मैं इसे करवाना, अदरवाइज आप देखना चाहे लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के शुरू के दो पेजों के अंदर आपको इसका प्रूफ मिल जाएगा, ठीक। क्योंकि प्रूफ लेंदी अननेसेसरी वीडियो हो जाती है तो इस वजह से मैंने करवाया नहीं। यदि आपको नीडेबल लगे तो आप मुझे अलग से कमेंट कर सकते हैं, तो मैं इसका प्रूफ भी प्रोवाइड करवा दूंगा। नोट क्या, if if a linear transformation, इस पे हमारा क्वेश्चन बनता है, इसे ध्यान से देखें। Don't keep variable in linear form, यदि हमारी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के जो वेरिएबल हैं, वेरिएबल जैसे ये हैं यू ओ वी इस टाइप के, वो लीनियर फॉर्म के नहीं है। द, जब हमारी जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो लीनियर नहीं होगी। पहली कंडीशन मैंने इसे बीच में इस वजह से पूरा पढ़ा है क्योंकि इसमें तीन कंडीशन इंक्लूड है। यदि हमारी लीनियर की फॉर्म में ना हो, जब ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा। यदि power of a variable, variable की कोई पावर आ रही है, मतलब बात वही है, लीनियर का मतलब ये होता है किसी की पावर वन होना, जैसे एक्स की पावर वन है, यदि ये पावर के रूप में आ जाए, एक से ज़्यादा आ जाए, टू थ्री, यानी कि ये लीनियर नहीं रहेगा, लीनियर नहीं होगा तो ये लीनियर ट्रांसफॉर्म नहीं दिखाएगा। तीसरा क्या है, प्रोडक्ट ऑफ अ वेरिएबल। अब प्रोडक्ट ऑफ अ वेरिएबल से क्या होगा, जैसे हम एक्स वाई ले लें, जो खाली एक्स होता है वो लीनियर होता है, लेकिन एक्स की पावर वन और वाई की पावर वन, ये हमारा लीनियर नहीं रहा, क्योंकि अब ये हमारा लीनियर नहीं है तो इस वजह से लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन भी नहीं दिखाएगा। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं जिसमें हम लगभग जितनी भी हमारी CSIR NET में लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन किस किस डिफरेंट टाइप की आई हैं वो लगभग कवर हो जाएंगी। टी हमारी क्या है, R two R cube R से मैपिंग जा रही है metric space M to R पर। एम टू आर का मतलब क्या है, टू क्रॉस टू का मैट्रिक स्पेस पर जो थ्री टपल की है वो मैपिंग जा रही है। Then which of the following is linear space, linear transformation, इनमें कौन सा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा। तो मैं डिस्कार्ड करता हुआ आपको बताता जाऊंगा सबसे कि कौन कौन सा नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, किस वजह से। एक तो यहाँ पे वाई प्लस जेड है, तो इसे कंफ्यूजन को क्लियर कर लें, क्योंकि वाई प्लस टू होगा तो ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा। फर्स्ट को देखते हैं, फर्स्ट में ये दोनों लीनियर है, ये दोनों लीनियर है, मल्टीप्लाई भी नहीं हो रही है आपस में, पावर में भी नहीं है, लीनियर है, तो इसका मतलब ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दिखाएगा, फर्स्ट राइट है। सेकंड देखें, ये y प्लस वन है, यदि किसी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में वेरिएबल के साथ कांस्टेंट ऐड हो जाए तो वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दिखाता। हमेशा याद रखना है, मैंने इसी वजह से कुछ चार्ट का एग्जाम्पल लाया हूँ जिससे आप उसे याद करके ज़्यादातर क्वेश्चनों को डायरेक्टली सॉर्ट आउट कर सकें। तो ये रॉन्ग हो जाएगा हमारा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कांस्टेंट ऐड है। और याद रखें जब भी हमारा किसी वेरिएबल में मोड आ जाए, मोड एक्स, ये हमारा कभी भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दिखाता है। और मोड एक्स वाई की बात करें, यदि एक्स के साथ वाई आ जाए वो हमारा लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दिखा देगा, पर क्योंकि वो हमारा, लेकिन हमारा मोड एक्स कभी भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दिखाता। अब बात करें T X comma Y comma Z, यदि हमारा मैपिंग जो है वो इसे वेक्टर मैट्रिक्स में बदल दिया four into four four and X plus Y, क्योंकि यहाँ पे एक कांस्टेंट आ रहा है, तो मैंने जैसे कि यहाँ पर बताया था किसी वेरिएबल के साथ कांस्टेंट आ जाए या अकेला कांस्टेंट आ जाए किसी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, तो वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दिखाता, तो ये भी नहीं दिखाएगा, ये भी नहीं। अब बात करें इसकी, इसमें देखो मल्टीप्लाई हो रहा है, जो कि यहाँ पे हमारा दिया भी था प्रोडक्ट ऑफ वेरिएबल, ये भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दिखाए, तो इस वजह से लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं दिखाएगा।
अब इससे आगे हम देखते हैं लीनियर ऑपरेटर। अब लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन और लीनियर ऑपरेटर में क्या है, यहाँ पे मैपिंग जा रही है we to we dash, यानी कि यहाँ पे वेक्टर स्पेस हम एक वी ले रहे हैं और एक वी डैश, अलग-अलग वेक्टर स्पेस ले रहे हैं। और यदि अब यहाँ पर हम वेक्टर स्पेस को यदि सेम रखते हैं तो ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की जगह लीनियर ऑपरेटर बोला जाता है। ठीक, तो इसी में बस इतना ही चेंज है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में और लीनियर ऑपरेटर में। नेक्स्ट बात करेंगे हम नल स्पेस और लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, या तो नल स्पेस और लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का of linear transformation null space क्या होता है। अब क्योंकि हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें, ऑपरेटर की करते हैं, तो यहाँ पे हमारा जो हमारा वेक्टर है वो हमारा वेक्टर स्पेस सेम रहता, क्योंकि यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं ऑपरेटर की जगह, तो यहाँ पे जो वेक्टर स्पेस होगा वो अलग-अलग होगा आपस में। तो let V to V dash F be the linear transformation, the null space of T is all vector of V F such that T U equal to zero. Main line क्या है, T U equal to zero. मतलब क्या है कि यू के जित-, जितने भी एलिमेंट है, यानी कि हमारे इस साइड के जितने भी एलिमेंट है यू के, ठीक, वो वी के जितने भी यू के वो वो एलिमेंट जो वी की आइडेंटिटी पे मैप होते हैं। जैसे यहाँ पे इसकी एक आइडेंटिटी ये है, तो यू के जितने जो जो एलिमेंट इसकी आइडेंटिटी पे मैप हो रहा है उनका जो सेट है उसे हम क्या बोलते हैं, नल स्पेस। सिंपल लैंग्वेज में ये है। जो हमारे जो सामने वाला मैपिंग है जो टी यू होती है, इसके जो जीरो का मतलब आइडेंटिटी होती है, एडिटिव आइडेंटिटी, जो यानी कि हमारे इस वाले सेट की एडिटिव आइडेंटिटी पर मैप हो जो जो यू के एलिमेंट उनका जो सेट होता है उसे हम क्या कहते हैं, नल स्पेस। और हमारा रेंज स्पेस इसके डिफरेंट क्या होता है, इसकी डेफिनेशन बन जाती है सिंपली। इससे थ्योरी आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ लें इसमें जाकर कि T alpha belong to V dash, यानी कि क्या कि वी डैश के वो वो एलिमेंट, इस बार है वी डैश के वो वो एलिमेंट जो यू पर मैप होते हैं, किसके अलावा, नल स्पेस के अलावा। एक तो एलिमेंट वो रिजर्व हो जाएँगे जो कि हमारा इसके आइडेंटिटी एलिमेंट पे मैप होंगे, दूसरे एलिमेंट हमारे किस टाइप के होंगे, जो बचे हुए एलिमेंट जो अपनी प्री इमेज रखते होंगे यू पर। इस तरीके के एलिमेंट क्या होते हैं, रेंज सेट ओवर टी। उनका भी एक हम सेट बना लेंगे, वो सेट क्या होगा, रेंज सेट ओवर टी। मैं एक बार रिपीट होल्ड कर देता हूँ, जो जो यू के एलिमेंट इसकी आइडेंटिटी पे मैप हो वो हमारा क्या होता है, नल स्पेस ओवर टी, और जो जो एलिमेंट बचे हुए एलिमेंट अपनी प्री इमेज यू पर रखते हैं, टी अल्फा का मतलब यही हो जाएगा, जो जो एलिमेंट अपने प्री इमेज इस पर रखते हैं उनका जो सेट इधर बनेगा उसे हम क्या बोलेंगे, Range space of a T. ठीक, और एक हमें स्पेशल टर्म याद भी रखनी है क्या कि dimension of a range space of a T हमारी रैंक ऑफ टी के बराबर होती है। जैसे कि, कि हम यदि हमसे पूछा जाए रेंज स्पेस टी की डायमेंशन क्या होगी, किसी भी मैट्रिक स्पेस वो हमारे कोई मैट्रिक फॉर्म में दे रखा है तो सिंपली हम उसकी रैंक निकाल लेंगे, टू बाई टू की, थ्री बाई थ्री की कोई मैट्रिक दे रखी है और उससे हमसे पूछा जाए range space of a T, यानी कि हमें उसे रैंक उसकी निकालनी है, जो उसकी रैंक होगी वही उसकी क्या हो जाएगी, range space of a T. और बात करें null space of a T या कर्नल ऑफ टी, कर्नल भी तो यहीं से आता है। कर्नल में वो वो एलिमेंट तो होते हैं जो जीरो पे मैप होते हैं, आइडेंटिटी पे मैप होते हैं, तो कर्नल हमारा नल स्पेस से ही आता है। तो नल स्पेस या कर्नल ऑफ अ टी क्या होगा, यदि हमारी कोई मैट्रिक गिवन है टू बाई टू या थ्री बाई थ्री किसी की भी, उसमें जो जितने भी नलिटी होगी, यानी कि जैसे हमारी थ्री बाई थ्री की मैपिंग है और उसकी रैंक टू आ जाए, तो उसकी रैंक टू क्या है, रैंक इसकी रैंक है टू, यानी कि उसकी रेंज स्पेस में दो एलिमेंट हैं और टोटल एलिमेंट क्या है थ्री, तो थ्री माइनस टू यानी कि वन, नल स्पेस में वन एलिमेंट हो जाएंगे। और जिसमें रैंक फुल हो जाए उसमें केवल रेंज स्पेस होगा, नल स्पेस नहीं होगा, यानी कि उसमें आइडेंटिटी पर कोई भी एलिमेंट मैप नहीं करेगा। एक होता है सिल्वेस्टर लॉ। सिल्वेस्टर लॉ हमारा क्या बोलता है कि rank plus nullity equal to dimension of V F. याद रखना dimension of vector space V F, V dash F की बात नहीं कर रहे हम, कि यदि हमें इसके सारे एलिमेंट पता करने हैं तो हमें सिंपली क्या करना होगा, इसकी रेंज निकालने, इसकी नलिटी निकालने, आपस में इनको ऐड कर दे तो हमारे वी में कितने एलिमेंट हैं वो हमें पता लग जाएगा। अब ऐसा ही क्यों हो रहा है, क्योंकि होता क्या है, हमारा नलिटी क्या है कि हमारे जो जो एलिमेंट you के किस पर मैप हो रहे हैं, इसकी आइडेंटिटी पर। एक तो उस टाइप के एलिमेंट है यू में, एक यू में उस टाइप के भी एलिमेंट है जो इसकी प्री इमेज रख रहे हैं, केवल दो टाइप के तो एलिमेंट है हमारे। तो हमने एक तो नलिटी से निकाल लिया, नलिटी से हमारे वो वो एलिमेंट आ गए जो कि हमारी दूसरे सामने वाले की आइडेंटिटी पर मैप हो रहे हैं, और जो बचे हुए एलिमेंट है वो प्री इमेज की तरह यूज हो रहे हैं, तो वो, वो हमने डायमेंशन के थ्रू, वो रेंज के थ्रू निकाल लिए। इन दोनों को ऐड कर दिया तो हमारे सारे वेक-, सारे जो एलिमेंट है यू के वो कवर हो जाते हैं। ठीक, नेक्स्ट हमारी क्या है, इस पे बेस हमारा एक क्वेश्चन है जो जैम 2021 में आया था हमारा रिसेंट में ही। Let V be the finite dimension vector space. V हमारा एक फाइनाइट डायमेंशन वेक्टर स्पेस है, या इसे लीनियर ऑपरेटर भी बोल सकते हैं क्योंकि ये we to we जा रहा है। बी द लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन या linear operator. Let R T denote the range of T. जो आर टी है वो क्या दिखा रहा है, रेंज ऑफ टी का, यानी कि रैंक ऑफ अ टी। और एन टी हमारा डिनोट द नल स्पेस, यानी कि नलिटी ऑफ टी।
Rank of T equal to T square if, मतलब ये हमें गिवन है रैंक ऑफ टी हमारा क्या है, रैंक ऑफ टी स्क्वायर का, then which of the following is true. अब सबसे पहले rank of T equal to, यदि रैंक ऑफ टी स्क्वायर है, इसे हम इस तरह से भी रिप्रेजेंट करते हैं, हमने पीछे देखा था, ये तो हम शुरू से रिप्रेजेंट करते आ रहे हैं इस तरीके से, सॉरी यहाँ से नहीं, यहाँ पर आपने रैंक को इससे रिप्रेजेंट करा, नलिटी को इससे, तो हम सिंपली यहाँ पर ये हमारा यही बन जाएगा range space of T equal to nullity of T के स्क्वायर के बराबर। ठीक, ये तो हमें गिवन ही है, तो इससे ये ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। सेकंड ऑप्शन में क्या करेंगे हम, सबसे पहले दोनों तरफ साइन माइनस ले लेंगे, ठीक, माइनस ले लिया, उसके बाद दोनों तरफ एन ऐड कर देंगे, एन ऐड कर दिया तो हम कर सकते हैं दोनों तरफ प्लस माइनस करेंगे, जैसे एन प्लस एन माइनस कर दिया तो ये भी जीरो ही होता है, हमने जीरो ऐड करा यहाँ पे, जो इधर वाला एन है वो इधर ले गए, इधर वाला एन है इधर ही एन दिया, तो ये हमने इस तरीके से करा है। अब हम क्या जानते हैं सिल्वेस्टर लॉ से कि रैंक, रैंक प्लस नलिटी हमारा इक्वल टू क्या होता है, डायमेंशन, यानी कि एन, डायमेंशन को हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ये होता है। अब इसमें हम क्या करें, जो हमारा एन है और रैंक है इसे तो एक तरफ ले आते हैं, यानी कि N minus rho T equal to क्या हो गया, माइनस का एन टी, तो ये आ गया हमारा माइनस का एन टी माइनस का एन टी स्क्वायर, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो ये भी हमारा ट्रू हो गया। इस तरीके से ये हमारा ट्रू हो गया। अब हमारा होता क्या है, जैसे हम टी हमारा are to are कोई मैपिंग है, जैसे कि हमें एग्जाम्पल में भी गिवन था are to are कोई मैपिंग है, तो इसमें हम सिंपली क्या ले लें, एक्स कोमा जीरो एक मैपिंग ले लें जो हमारे एक्स वाई पर जा रही है। अब बात करेंगे जैसे हम इसकी नलिटी पर, तो एक्स कोमा जीरो हमारा equal to zero comma zero पर जाता है, नलिटी का मतलब वही है जो आइडेंटिटी पर मैप हो, यानी कि जीरो जीरो पर मैप हो, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, एक्स इक्वल टू जीरो। अब क्योंकि हमें एक्स इक्वल टू तो जीरो मिल गया, पर वाई का अब हमें भी अभी भी नहीं पता वाई क्या होगा, तो इसका मतलब हमारी इसकी मैपिंग क्या आ जाएगी, जीरो कोमा वाई, यानी कि हम एक्स कोमा जीरो से गए थे और जीरो कोमा वाई पर आ गए, तो हमें सिंपली यहाँ से क्या पता लग रहा है, केवल एक जीरो ही हम इन दोनों में नलिटी और रैंक में हमारा कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से इसका ये ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम टैकल करेंगे। ठीक, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लेट ए हमें एक मैप मैट्रिक्स दे रखी है, consider the mapping T A, हमें एक मैपिंग टी ए कंसीडर करनी है from real vector space M four R, यानी कि फोर क्रॉस फोर की एक हमें मैपिंग कंसीडर करनी है या मैट्रिक्स कंसीडर करनी है। इटसेल्फ डिफाइंड बाय, कि टी ए डिफाइंड कैसे होता है, A X equal A X minus X A.
For all x belong to M four R, जो जितने भी एक्स हैं हमारे किससे बिलोंग कर रहे हैं, कैपिटल एक्स हमारे मैट्रिक्स फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक बना रहे हैं। सिंपली मतलब कहने का तरीका ये है कि ये जो हमारे एक्स हैं ये हमारी फोर क्रॉस फोर की एक मैट्रिक बनाएंगे। Then the dimension of range space of T A, जब हमें क्या निकालना है, टी ए की रेंज स्पेस यानी कि टी ए की हमें रैंक निकालनी है, ठीक। अब हमें निकालनी क्या है, टी ए की रैंक। अब हम जानते हैं यदि हम इसकी नलिटी बोला जाए हमसे तो हम फिर भी इसकी रैंक निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि फोर क्रॉस फोर की हमारी मैपिंग है, वो मैट्रिक्स है। यदि फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है तो उसमें टोटल एलिमेंट कितने होते हैं, फोर इंटू फोर सिक्सटीन। अब सिक्सटीन में से यदि हम नलिटी घटा दें तो हमारी क्या आ जाएगी, एन माइनस सिल्वेस्टर लॉ से हमारी क्या आ जाएगी, रैंक आ जाएगी, रैंक ऑफ टी। अब क्योंकि हम इसमें करेंगे क्या, सिंपली मैं आपको बता देता हूँ, A x minus X A equal to क्या कर देंगे, जीरो पुट कर लेंगे। इससे हमारी क्या है, इसकी नलिटी आ जाएगी। तो A x equal to X A हो जाएगा। अब हम क्योंकि एक्स हमारा क्या फोर क्रॉस फोर मैट्रिक्स है तो हम एक्स की भी एक मैपिंग मान लेंगे। हम करेंगे क्या, एक तो ए इंटू एक्स, सबसे पहले ए लिख लेते हैं हम, ये हमारा ए है, ये वन ही है, सॉरी यहाँ जीरो आएगा, zero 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 minus one, ठीक, इंटू एक्स। एक्स हमारा क्या हो जाएगा, हम कुछ भी मान लेंगे, जैसे A B C D, four cross four का A B C D E F X, क्योंकि हमारा A into X equal to X into A के है यहाँ पर ये वाला, तो हम यही मान लेंगे। E F G H I J K L M N O P, ठीक, इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स इंटू ए एक्स। इस बार एक्स को पहले लिख देंगे, A B C D E F G H I J K L M N O P, ठीक, और हम ए, ए लिख लेंगे, ए क्या, one zero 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 one zero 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 minus one zero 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 minus one. अब इनकी आपस में सिंपली मल्टीप्लाई कर लेंगे और equal, equality of a matrix से इसे इक्वल देख लेंगे। सबसे पहले इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो ए आएगा और सबके साथ जीरो हो जाएगा तो खाली ए आ जाएगा पहले में। दूसरे इसके साथ करेंगे तो खाली बी आएगा और सब जीरो हो जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई सबको आता ही होगा करनी। इसके बाद इसकी करेंगे तो सी आएगा, इसके बाद इसकी करेंगे तो हमारा डी आएगा, ठीक। अब इसके बाद इसकी करेंगे तो हमारा केवल ई आएगा, इसके बाद इसकी करेंगे तो केवल हमारा एफ आएगा, इसके बाद जी, इसके बाद एच। इसके साथ इसकी करेंगे तो आई आएगा खाली, वो भी माइनस का क्योंकि माइनस वन से होगा। ये आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। इसका माइनस जे आएगा, इसका माइनस के, इसका माइनस एल। इसका करेंगे तो हमारा एम आएगा, वो भी माइनस का, यहाँ पे माइनस का एन आएगा, यहाँ पे माइनस का ओ आएगा, यहाँ पे माइनस का पी आएगा। तो ये तो आ गया हमारा एल एच एक्स का। ये आप मल्टीप्लाई करके देख भी सकते हैं, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, अननेसेसरी स्टेप बड़े हो जाएंगे जल्द। जनरली 90% लोगों को इस मल्टीप्लाई करना आता ही होगा, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी इसके साथ, इसकी इसके साथ आपस में ऐड कर दिया तो फर्स्ट एलिमेंट आ गया। रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई होती है हमारी। तो इसके बाद ए आएगा, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे। ये चलो मैं मल्टीप्लाई करके आपको जब भी दिखा देता हूँ, ये अननेसेसरी वीडियो बढ़। तो मल्टीप्लाई होने के बाद हमारा ऐसा आ जाएगा आपस में। तो यहाँ पर हम यदि देखें ए ए के बराबर है, बी बी के बराबर है, क्योंकि इक्वालिटी की प्रॉपर्टी लगेगी। क्या C equal to minus C possible है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि दोनों आपस में और इक्वालिटी ऑफ अ मैट्रिक्स की प्रॉपर्टी लग रही है, यानी कि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। एक तो हमारा जीरो हो गया। क्या डी माइनस डी के बराबर हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता, तो इसकी वैल्यू भी जीरो हो जाएगी। ई भी हमारा ई के बराबर हो सकता है, एफ भी, और जी माइनस जी के बराबर नहीं हो सकता, ये भी जीरो हो जाएगा। एच माइनस एच के बराबर नहीं हो सकता, ये भी जीरो हो जाएगा। आई माइनस आई के बराबर नहीं हो सकता, ये भी जीरो। जे माइनस जे के बराबर नहीं हो सकता, ये भी जीरो। माइनस के माइनस के के बराबर हो सकता है और एल माइनस एल के बराबर नहीं हो सकता। तो इस तरीके से यदि हम देखेंगे तो हमारे आठ ऐसे आएंगे जीरो और आठ आएंगे नॉन जीरो। तो जो हमारे number of non zero element कितने आएंगे, sixteen minus eight equal to हमारा क्या आ जाएगा, एट। यानी कि इसकी नलिटी हमारी इक्वल टू कितनी आ जाएगी, एट। या हम डायरेक्ट बोल दें कि number of a zero element हमारी नलिटी होती है, तो यानी कि इसके, ये हम मैंने गलत लिख दिया, यहाँ पे नलिटी आएगी पहले, सबसे पहले नलिटी आ गई एट। अब टोटल एलिमेंट सिक्सटीन है और नलिटी एट है, तो इसकी डायमेंशन कितनी हो गई, मतलब रेंज, रैंक कितनी हो गई हमारी, एट। रैंक हमारी एट हो गई, तो हमारी रेंज स्पेस में कितने एलिमेंट हो गए, आठ। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे। तो यदि इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप सबसे पहले मैं रिकमेंड करूंगा एक बार वीडियो को स्लो मोशन में देखें, जिससे आपको बेटर समझ में आए, और फिर भी समझ में ना आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं इसकी सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड अगेन करवा दूंगा, क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है ये। अब बात करें हम one one transformation. One one transformation क्या होती है हमारी, कि यदि हमारी नलिटी इक्वल टू जीरो आ जाए तो हमारी क्या होती है, वन वन ट्रांसफॉर्मेशन होती है। अब नलिटी इक्वल टू जीरो से वन वन ट्रांसफॉर्मेशन क्यों हो रही है, कि जैसे यू और वी हमारे दो हैं, अब हमारी नलिटी क्या होती है कि इधर के जितने भी एलिमेंट इसकी आइडेंटिटी पर जाएंगे, क्योंकि यदि अभी सारे एलिमेंट यदि किसी एक नंबर पे मैप हो जाएंगे तो वो हमारा वन वन नहीं होता। वन वन क्या होता है, इधर के हर एक एलिमेंट अपनी यूनिक इमेज रखे इधर, और यदि ये हमारा नलिटी इक्वल टू जीरो है, यानी कि कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जो इसके, इसकी आइडेंटिटी पर जा रहा है, यानी कि हर एक एलिमेंट अपनी इमेज और प्री इमेज दोनों रखेगा, यानी कि हर एक एलिमेंट की अपनी यूनिक इमेज होगी, इस वजह से इसकी नलिटी जीरो है, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, वन वन ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा। ऑन टू ट्रांसफॉर्मेशन का क्या है, यदि हमारी वी डैश की जो डायमेंशन है वो इसकी रैंक के बराबर आ जाए, यानी कि हो क्या, ये हमारी डायमेंशन ऑफ वी डैश है और यदि हम इसकी रैंक निकालें पूरे की टी की और वो आपस में इक्वल आ जाए वी डैश की रैंक और इसकी डायमेंशन, तो हमारा ये क्या हो जाता है, ऑन टू ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। इसे एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं। जैसे हमारा एक ये टी मैपिंग दे रखी है, T X Y equal to X plus Y comma X minus Y, ये one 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 minus one, ये हमने करा क्या, इसकी मैपिंग बना ली, ये वन एक्स का कोफिशिएंट वन है तो हमने ये ऐसे कर लिया एक्स कोमा वाई, एक्स का कोफिशिएंट वन वन, वाई का कोफिशिएंट वन वन, एक्स का कोफिशिएंट वन वन, वाई का coefficient minus one minus one, ठीक, ये मैपिंग बना ली, वो थोड़ी मैट्रिक्स बना ली, मैट्रिक्स की जगह मेरे मुंह से मैपिंग निकल रहा है। अब हमने इसकी क्या करा, इसकी हमने रैंक निकाली। रैंक क्यों निकाली, यदि इसकी रैंक फुल है यानी कि टू बाई टू की मैट्रिक्स में इसकी रैंक टू आ जाए तो इसकी यानी कि इसका इन्वर्स एग्जिस्ट कर जाएगा, इन्वर्स एग्जिस्ट कर जाएगा यानी कि कोई इसकी नलिटी इक्वल टू जीरो हो जाएगी। तो रैंक निकालने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, हमारा ये जो एलिमेंट है सबसे पहले वन बनाते हैं, ये ऑलरेडी वन है तो इसे छोड़ देंगे, कोई ऑपरेशन नहीं लगाएंगे। इसके बाद इससे नीचे वाले एलिमेंट को जीरो बनाते हैं, इससे नीचे वाले एलिमेंट को जीरो बनाने के लिए R two minus R one कर लेंगे यहाँ पर, तो वन माइनस वन जीरो आ जाएगा और माइनस वन माइनस वन हमारा माइनस टू हो जाएगा। अब इसकी यदि देखें number of non zero rows कितनी आ रही है, एक रो ये, एक रो ये, दो आ रही हैं, तो इसकी रैंक टू हो जाएगी क्योंकि इसकी रैंक फुल है तो नलिटी जीरो है, तो ये वन वन ट्रांसफॉर्मेशन दिखाएगा। अब क्योंकि इसकी रैंक फुल है तो हमारा ये वन वन ट्रांसफॉर्मेशन दिखाएगा क्योंकि इसकी नलिटी जीरो है, पर इसकी रैंक क्या है टू, और हमारे जो वी डैश, ये क्या होता है हमारा वी, और ये हमारा होता है वी डैश, और इसमें वी डैश की जो डायमेंशन है वो क्या है हमारी टू, और वी डैश की डायमेंशन यदि हमारी रैंक के बराबर हो जाए तो यदि हमारी रैंक यहाँ पर वी डैश की डायमेंशन रैंक के बराबर हो रही है यानी कि ये हमारा onto transformation linear transformation भी दिखाएगा। इस तरीके से हम चेक करते हैं, ठीक, ये मैंने नीचे एक्सप्लेन किया है। Singular and non singular linear transformation, singular and non singular वही है जैसे कि मैं यहाँ पे मैट्रिक्स में बोल भी रहा था कि यदि इसकी रैंक फुल है तो determinant not equal to zero आ जाएगा, और determinant not equal to zero आ गया तो नॉन सिंगुलर होता है हमारा, और यदि डिटर्मिनेंट हमारा इक्वल टू जीरो आ जाए तो सिंगुलर होता है, और डिटर्मिनेंट जीरो कब आता है, यदि हमारी रैंक फुल ना हो यानी कि नलिटी एक से ज़्यादा हो। तो यहाँ पर वही है, यदि हमारी कहाँ है नलिटी एक से ज़्यादा हो तो हमारी सिंगुलर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगी, यदि नलिटी जीरो हो जाए तो नॉन सिंगुलर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगी, ठीक। अब एक हमारा नोट है जिस पे बेस हमारा एक क्वेश्चन आया था, काफ़ी अच्छा कंसेप्ट पे बेस है ये। यदि टी ओ एच हमारा one one and onto linear transformation है, ठीक, और ये आइडेंटिटी मैप भी दिखा रहा है, एक और ऐड कर लें इसमें, आइडेंटिटी मैप भी दिखाए। टी ओ एस हमारा वन वन है और ऑन टू है, और वन वन और ऑन टू होने का ही मतलब क्या होता है, ये आइडेंटिटी मैप दिखाए। आइडेंटिटी मैप जब ही होता है यदि कोई एलिमेंट के बीच में आपस में one one on to transformation या मैपिंग हो। ठीक, तो मैंने इस वजह आइडेंटिटी भी वर्ड यूज हुआ है तो मैंने बता दिया। देन एस, यदि इस तरीके की हमारी टी ओ एस हमारा एक ऑपरेशन है जिसमें ये आइडेंटिटी मैप दिखा रहा है या हम बोलते हैं one one on to map दिखा रहा है, तो इसमें जो बाद वाला है वो तो हमारा वन वन होना चाहिए और जो पहले वाला है ये हमारा ऑन टू होना चाहिए जब ये आइडेंटिटी मैप दिखाएगा। ठीक, अब इसी पे बेस हमारा क्वेश्चन है, लेट एस हमारा R three to R four है एंड टी हमारा R four to R three be the linear transformation such that, क्या टी ओ एस हमारा identity mapping of R cube, हमारी आइडेंटिटी मैपिंग है। यदि आइडेंटिटी मैपिंग है तो हमारा ये क्या होना चाहिए, वन वन होना चाहिए, और ये हमारा क्या होना चाहिए, ऑन टू होना चाहिए। ठीक, अब एस यदि हमारा वन वन है, एस कहाँ है ये, तो यानी कि इसकी रैंक हमारी क्या होनी चाहिए, थ्री। इधर से देखते हैं वन वन, तो क्योंकि हम वन वन के लिए क्या होना चाहिए, इधर के सारी एलिमेंट की मैपिंग इधर के एलिमेंट पर होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे तीन एलिमेंट है, यहाँ पे चार है, तो सबकी अपनी यूनिक इमेज मिल जाएगी, यानी कि वन वन होगा यहाँ पर। तो वन वन के लिए इसकी डायमेंशन ऑफ एस क्या हो जाएगी हमारी इक्वल टू, या रैंक ऑफ एस हम, हमारी इक्वल टू क्या हो जाएगी, थ्री। ठीक, अब टी हमारा ऑन टू होना चाहिए। टी ऑन टू के लिए हम किस वाई वाली इधर वाली टर्म को देखते हैं कि इधर वाले जितने भी एलिमेंट है वो अपनी प्री इमेज रखें इधर की तरफ। अब क्योंकि इधर के एलिमेंट थ्री हैं, इधर के फोर हैं, यानी कि इधर के ज़्यादा हैं, तो हर एलिमेंट की प्री इमेज हमारी ईजिली मिल जाएगी। तो रैंक ऑफ टी हमारी क्या हो जाएगी, थ्री अगेन। अब हमें यहाँ से पता हो गया, लग गया कि एस की रैंक क्या है, थ्री है, और टी की रैंक क्या है, थ्री है। जब टी ओ एस हमारी आइडेंटिटी मैपिंग है, यानी कि one one on to mapping है, आइडेंटिटी का मतलब ये है। देन हमें क्या पूछा गया है, S O T is identity mapping on R four. क्या हमारी एस ओ टी भी आइडेंटिटी मैपिंग होगी? एस ओ टी की आइडेंटिटी मैपिंग होने के लिए हमारा बाद वाला क्या होना चाहिए, वन वन। इस बार हमारा टी वन वन हो जाएगा और एस हमारा ऑन टू हो जाएगा। क्या टी वन वन पॉसिबल है? देख लेते हैं। टी के वन वन होने के लिए हम इधर वाला एलिमेंट देखेंगे, यानी कि चार की अपनी इमेज होनी चाहिए थ्री पर। क्या चार, चार एलिमेंट की यूनिक इमेज जिसके दूसरी तरफ तीन एलिमेंट है पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर तो एलिमेंट ज़्यादा है, यहाँ कम है। और जब भी हमने शुरू में भी देखा था, यदि आपको याद हो रियल एनालिसिस के फर्स्ट लेक्चर था या ज़्यादा से ज़्यादा दूसरा लेक्चर होगा, उसमें यदि कार्डिनलिटी ऑफ ए हमारी क्या आ जाए, हमारी बड़ी आ जाए या इक्वल आ जाए कार्डिनलिटी ऑफ बी के, तो हमारी कभी भी वो वन वन ट्रांसफॉर्मेशन या वन वन मैपिंग नहीं दिखाता। यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन आ गया मैपिंग की जगह। मैपिंग और ट्रांसफॉर्मेशन एक ही बात होती है कि हम इधर से इधर किसी एलिमेंट को चेंज कर रहे हैं तो वो एक मैप के थ्रू चेंज हो रहा है, तो वहाँ पे हम टी लगा देते हैं मैप दिखाने के लिए, तो इसे हम ट्रांसफॉर्मेशन कह देते हैं। और इसे जिस तरीके से हम तीर के तरीके से डिनोट करते हैं इसे हम मैप कह देते हैं, या इसे हम फंक्शन भी बोल देते हैं, ऑपरेशन भी बोल देते हैं, तो काफ़ी नाम से बोलते हैं, बात एक ही होती है। ठीक, क्योंकि अब हमारे यहाँ पे ये एलिमेंट ज़्यादा है ये कम है, तो वन वन पॉसिबल नहीं है, इस वजह से हमारा एस ओ टी हमारा टी हमारा वन वन नहीं दिखाएगा, वन वन नहीं दिखाएगा तो ऑन टू भी नहीं दिखाएगा, ऑन टू नहीं दिखाएगा, वन वन ऑन टू नहीं होगा तो आइडेंटिटी मैप नहीं होगा, तो इस वजह से ऑप्शन गलत हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन क्या है, एस ओ टी क्या हमारा वन वन होगा? एस ओ टी हमारा अभी हमने चेक किया वन वन नहीं होगा, क्योंकि हमारा ए के कार्डिनलिटी बी से ज़्यादा आ रही है, तो हमारी एक यूनिक इमेज नहीं मिल पाएगी, तो एस ओ टी हमारा वन वन नहीं होगा, not हो ऑन टू। ऑन टू का तो हम चेक, एस ओ टी जो हमारा वन वन है तो यही गलत है, तो ऑन टू हमें चेक करने की फिलहाल इस ऑप्शन के लिए ज़रूरत नहीं है। एस ओ टी क्या हमारा ऑन टू होगा बट नॉट वन वन, ये हमें चेक करना पड़ेगा, क्योंकि जो वन वन है हो सकता है वन वन ना हो ऑन टू हो। तो इसके लिए एस ओ टी क्या ऑन टू होने के लिए हमारा क्या होना चाहिए, टी हमारा वन वन है, एस हमारा ऑन टू होना चाहिए। क्या एस हमारा ऑन टू पॉसिबल है? अब यहाँ पे तो हमारे चार एलिमेंट है, यहाँ पे हमारे तीन एलिमेंट है। अब ऑन टू होने के लिए वन वन के जस्ट अपोजिट होता है, ये भी एनालिसिस के फर्स्ट लेक्चर में देखा था हमने। यदि ए की कार्डिनलिटी हमारी बी से ज़्यादा या इक्वल है तो हमारा ऑन टू पॉसिबल है, और यदि ए की कार्डिनलिटी हमारी बी से छोटी या इक्वल है तो हमारा वन वन होने की चांसेस होती है। तो यहाँ पर क्या है, ए की कार्डिनलिटी हमारी कम है और बी की ज़्यादा है, तो हमारी प्री इमेज तो मिल ही नहीं पाएगी, चार एलिमेंट की इमेज हम तीन कैसे ले आएंगे, तो इस वजह से हमारा ऑन टू भी नहीं होगा। तो इस वजह से S O T is neither one one not nor, यहाँ पे नोट की जगह नोर आएगा, नोर ऑन टू, ये बात सही है ना, ये वन वन होगा ना ये ऑन टू होगा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को हम करते हैं। ठीक, नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे फाइनाइट डायमेंशन वेक्टर स्पेस, जो कि हमारा पीछे लेक्चर में एक रह गया था, ये एक छोटा सा लेक्चर होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब जैसे हमारा ये है finite dimension vector space, finite dimension vector space क्या होता है हमारा, आप वेक्टर स्पेस सेट टू ये फाइनाइट डायमेंशन, एक वेक्टर स्पेस को फाइनाइट डायमेंशन वेक्टर स्पेस कब कहेंगे, if it has a finite basis, यदि वो फाइनाइट बेसिस रखता हो। अब बात करते हैं हम बेसिस, किसी भी वेक्टर का बेसिस होने के लिए हमारी क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए। एक तो उसके सारे एलिमेंट जो वेक्टर से अपने जितने भी एलिमेंट लीनियर इंडिपेंडेंट है उसे निकाल कर हम एक एस सेट बनाएंगे, क्योंकि एस के सारे एलिमेंट लीनियर इंडिपेंडेंट हैं। लीनियर इंडिपेंडेंट की कंडीशन आपको फर्स्ट लेक्चर में मिल जाएगी, फर्स्ट या सेकंड लेक्चर में लीनियर अलजेब्रा के, तो आप उसे देख लें।
तो उसमें यदि हमारे सारे एलिमेंट लीनियर इंडिपेंडेंट हैं तो हमारे बेसिस दिखाएंगे। एक सेकंड कंडीशन और होती है हमारी L S equal to V basis के लिए, यानी कि हम जो एस के सारी एलिमेंट है उनका आपस में लीनियर कॉम्बिनेशन करें, यानी कि एफ के साथ हम स्केलर मल्टीप्लिकेशन करें। एफ हमारा क्या होता है, फील्ड के एलिमेंट के साथ एस के यानी कि वेक्टर के एलिमेंट की स्केलर मल्टीप्लिकेशन मल्टीपल, मल्टीपल करें, और यदि वो वेक्टर हमारा बना दे पूरा तो वो हमारा क्या होता है, लीनियर स्पैन होता है। तो यहाँ पे लीनियर स्पैन ही यूज होगा क्या कि यदि हमारे जो एस के जो एलिमेंट है उनके फाइनाइट एलिमेंट की हेल्प की लीनियर कॉम्बिनेशन की हेल्प से हम यदि वेक्टर स्पेस को जनरेट कर दें तो हमारा जो डायमेंशन होगी वो फाइनाइट होगी। और यदि किसी वेक्टर स्पेस को जनरेट करने के लिए बेसिस के इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट चाहिए हो, यानी कि उनके इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट का हम लीनियर कॉम्बिनेशन करें जब जाके हमारा वेक्टर स्पेस जनरेट हो, तो इस तरीके का जो वेक्टर स्पेस होता है वो हमारा क्या होता है, इनफाइनाइट डायमेंशन वेक्टर स्पेस होता है। सिंपल लैंग्वेज में हम बोलें कि यदि, क्योंकि बेसिस का हमारा एक काम होता है कि उनके लीनियर कॉम्बिनेशन की हेल्प से वेक्टर को जनरेट करना, और यदि वेक्टर को जनरेट करने के लिए बेसिस के फाइनाइट एलिमेंट लगे तो वो फाइनाइट डायमेंशनल वेक्टर स्पेस हो जाएगा, और यदि वेक्टर स्पेस को जनरेट करने के लिए बेसिस के इनफाइनाइट एलिमेंट लगे तो वो इनफाइनाइट वेक्टर स्पेस हो जाएगा, डायमेंशन वेक्टर स्पेस हो जाएगा। अब बात करें vector space C over R, यानी कि सी यहाँ पर क्या है, वेक्टर स्पेस है, आर हमारा क्या है, फील्ड। इसकी डायमेंशन क्या होती है, इसकी डायमेंशन टू होती है, जिसकी बेसिस क्या होती है, वन कॉमा आई। वन और आई इसकी बेसिस होती है, यानी कि इसकी बेसिस में केवल दो ही एलिमेंट होते हैं, वन और आई, और इसकी टोटल डायमेंशन वन और वन टू हो जाएगी। Dimension of F over F, Q over Q, R over R और सी ओवर सी, जहां पर भी हमारा फील्ड और वेक्टर स्पेस दोनों एक ही हो, उनकी हमारी वेक्टर स्पेस की डायमेंशन क्या हो जाती है, वन। केवल वहां पे एक ही एलिमेंट होते हैं बेसिस में, वो भी क्या होता है, यूनिटी, यानी कि वन। अब बात करें R two over R, R three over R, R four over R, तो ये मैं पहली बात करता चुका हूँ, इसे हम कहते हैं two tuple, three tuple, four tuple, N tuple. तो जितना भी यहाँ पे पावर लिख रही होगी उतने ही हमारे बेसिस में एलिमेंट होंगे, और उतने ही बेसिस में एलिमेंट को दिखाने के लिए हमारी बेसिस को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारी कुछ स्टैंडर्ड बेसिस होती हैं, जिन्हें हमने लिखने का तरीका देखा था। One zero zero, zero one, zero zero, जहाँ तक हमें ज़रूरत है वहाँ तक, जीरो जीरो वन जो हमने लास्ट से लास्ट लेक्चर में देखा था, इवन लास्ट लेक्चर में उसमें हमें बताया गया था कि हमारा क्या होगा। लास्ट लेक्चर में आप चले जाएं, उसमें हम स्टैंडर्ड बेसिस को कैसे हम लिख सकते हैं, रिप्रेजेंट करेंगे, इमेजिन कैसे करेंगे, वो हमें बताया गया है, मैंने बताया उसमें। डायमेंशन ऑफ सी क्यू और आर क्यू हमारा क्या होता है, इनफाइनाइट होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि यदि हमारा फील्ड क्या हो, क्यू हो, और वेक्टर स्पेस सी और या आर हो तो सी और आर को बनाने के लिए क्योंकि इनफाइनाइट एलिमेंट चाहिए होते हैं, और हमारा यहीं से आता है infinite dimension vector space. Infinite dimension vector space यही होता है कि यदि किसी बेसिस के इनफाइनाइट एलिमेंट चाहिए हो किसी वेक्टर स्पेस को जनरेट करने के लिए, तो जब भी C over Q R over Q लिख रहा हो तो डायरेक्ट हमें वहाँ पे याद रहना चाहिए कि हमें यहाँ पे इसे वेक्टर स्पेस को जनरेट करने के लिए इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट चाहिएंगे। अब डायमेंशन ऑफ ए एम को, यदि हमारा एम क्रॉस एन की एक मैट्रिक्स है तो उसकी डायमेंशन क्या होती है, एम एन होती है, हम लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं ऑलरेडी। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट है, note on a dimension if यदि हमारी मैट ये जो है वेक्टर स्पेस किस फॉर्म में दे रखा हो, मैट्रिक की फॉर्म में दे रखा हो। सबसे पहला रिजल्ट क्या है, if the sum of the first row is zero, यदि हमारी एम क्रॉस एन की कोई मैट्रिक्स है उसमें यदि फर्स्ट रो का जो वो फर्स्ट रो है उसका जो सम है वो जीरो आ जाए, यानी कि हमें एक लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन दे दी गई है, केवल एक, क्योंकि एक रो दी गई है तो एक ही कंडीशन है। तो हम क्या करेंगे, टोटल नंबर ऑफ डायमेंशन क्या होती है, एम, एम इंटू एन। यहाँ पर हमने देखा था जब हमारी क्या हो ये मैट्रिक्स हो और इसमें से क्योंकि एक लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन है तो इसमें वन माइनस कर देंगे। नेक्स्ट हमारा क्या, if sum of the each row is zero. अब हमारी N cross M cross N की मैट्रिक्स है तो इसमें एम तो रोज होंगी, एन हमारे कॉलम होंगे, ठीक। अब इसमें हमारा क्या गिवन है कि सभी ईच रो की जो सम है वो क्या जीरो है, यानी कि हमें एम लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन दे दी गई है। अब जैसी हमें एम लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन दे दी गई है तो टोटल डायमेंशन में से हम एम जो है उसे माइनस कर देंगे तो हमारी क्या आ जाएगी, dimension of a vector space. अब बात करें यदि हमें नेक्स्ट क्या दे दिया गया हो, नेक्स्ट हमारा अगल अलग तरीके से दे दिया हो क्या, यदि ईच कॉलम इज जीरो, यदि हमारा ईच कॉलम भी जीरो कर दें तो वो क्या होगा, M N total dimension minus N. अब एन क्यों क्या रह गया है, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ अ कॉलम क्या है, एन, क्योंकि number of a column N है तो हमारी एन लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन मिलेंगी। और जब भी हम डायमेंशन से लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन निकालते हैं तो डायमेंशन ऑफ अ सब स्पेस हमारी फाइंड आउट हो जाती है, ठीक। अब हमारी नेक्स्ट कंडीशन क्या है, इसमें क्या गिवन है, यदि हमारी किसी मैट्रिक्स की ईच रो भी का सम भी जीरो हो जाए, ईच कॉलम का सम भी जीरो हो जाए, यदि ईच रो और कॉलम दोनों का सम जीरो हो जाए तो हमारी डायमेंशन क्या हो जाएगी, M minus one into N minus one. इसे याद करने का सबसे बेस्ट तरीका यही है, अदरवाइज रिजल्ट आप याद करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, टोटल डायमेंशन एम एन में से माइनस एम करेंगे, माइनस एन करेंगे, रो को घटाएंगे, कॉलम को घटाएंगे और प्लस वन कर देंगे। ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है तो मैं हमेशा रिकमेंड, यही रिकमेंड करता हूँ।
अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, इस पॉइंट को आप एक बार खुद भी पढ़ना सारों को, क्योंकि ये याद करने वाले पॉइंट है, आप थोड़ा समझें प्रैक्टिकली ये आते कहाँ से और उन्हें याद करने की भी कोशिश करें, क्योंकि ये डायरेक्ट हमारे यूज होते हैं क्वेश्चनों में। If all non diagonal entries are zero, यदि हमारी सभी नॉन डायगोनल एलिमेंट एंट्री क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो हमारा हो क्या बेसिकली कि जैसे हमारी थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, वन टू थ्री ये हमारे ये तो नॉन जीरो और सब हमारे क्या हो जाएं, जीरो हो जाएं। तो इस तरीके की मैट्रिक्स की रैंक क्या होगी, अगेन थ्री होगी, क्योंकि number of non zero rows हमारी जब भी तीन ही आ जाएंगे। यदि क्योंकि ये थ्री क्रॉस थ्री की है तो इसकी रैंक थ्री आ गई, यदि ये एन क्रॉस एन की होगी तो इसकी डायमेंशन क्या हो जाएगी, एन हो जाएगी। If the matrix is scalar then dimension of V R equal to क्या होगी, यदि हमारी मैट्रिक्स स्केलर होगी तो यहाँ पर स्केलर में आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी कि इसमें जो डायमेंशन डायगोनल में एलिमेंट होते हैं वो सेम तरीके के होते हैं, या तो वन है तो वन वन होना चाहिए, जीरो है तो जीरो जीरो होना चाहिए, क्योंकि सेम तरीके के एलिमेंट हैं तो उनकी हम एक ही बार ही डायमेंशन गिनेंगे तो उनकी डायमेंशन वन हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा क्या है, एन क्रॉस एन की डायगोनल मैट्रिक्स है विद ट्रेस जीरो। अब क्या है यहाँ पर, क्योंकि डायगोनल मैट्रिक्स है, डायगोनल मैट्रिक्स है तो यानी कि यहाँ पर इसी तरीके से इस मैट्रिक्स को भी ले सकते हैं, इसमें तीन एलिमेंट होंगे और सब जीरो हो जाएंगे। अब क्योंकि इसमें तीन एलिमेंट है तो इसकी रैंक थ्री हो जाएगी, number of non zero rows. अब इसके साथ हमें क्या गिवन है, यदि इसका ट्रेस जीरो आ जाए, ट्रेस हालांकि हमारा नंबर ऑफ है वो होता है हमारा आइगन वैल्यू, आइगन वैल्यू का सम ट्रेस होता है हमारा, लेकिन वो हम बाद में बात करेंगे। अब बात करते हैं लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन दे दी गई है, एक तो ट्रेस जीरो है हमारा और हमारी ये सारे नॉन डायगोनल एलिमेंट जीरो हैं, ठीक, ये दो हमें चीज़ दे दी गई है। तो यानी कि टोटल इसकी रैंक क्या होती थी अभी तक थ्री, यदि हमारी ट्रेस जीरो ना गिवन हो ऊपर वाले में फिफ्थ ऑप्शन में। अब हमें क्या दे दिया गया है कि यहाँ पर ट्रेस हमारा जीरो आ जाए, यदि हमारा ट्रेस ही जीरो आ गया तो हमारे एक और लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन बन जाएगी, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी एन माइनस वन, ठीक। अब है dimension of a n cross n symmetric matrix. यदि एन क्रॉस एन की सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो उसका हमारा डायमेंशन क्या होगा, ठीक। तो हमारी एन क्रॉस एन की यदि सिमेट्रिक मैट्रिक्स है उस, उसका फॉर्मूला क्या होता है, n square plus n upon two. और यदि हमारी स्क्यू सिमेट्रिक है मैट्रिक्स एन क्रॉस एन की तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा n square minus n upon two. अब ऐसा क्यों हो रहा है, यदि हम बात करें रियल पर सिमेट्रिक मैट्रिक्स की, सबसे पहले बात करते हैं हम स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की, क्योंकि उसके बाद हमको स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होता है जिसमें या तो डायगोनल में आइडेंट जीरो आए या फिर इमेजनरी एलिमेंट आए, वो हमें होती है हमारी स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की एक प्रॉपर्टी होती है। उसके अलावा और क्या होता है, कि यदि यहाँ पर ए है तो यहाँ पर माइनस ए हो, यहाँ पर बी है तो यहाँ पर माइनस बी हो, यहाँ पर सी है तो माइनस सी हो, क्योंकि ए माइनस ए ये एक ही बात है, बी माइनस बी एक ही एलिमेंट है, सी माइनस सी एक ही एलिमेंट है। तो इसमें नंबर ऑफ डिफरेंट एलिमेंट कितने हैं, हमारे केवल तीन है, ये तो तीन तो हमारे डिलीट हो ही गए। यहाँ पर कितने एलिमेंट है, तीन है, एक तो ए है, एक बी है और एक सी है। तो इसकी थ्री क्रॉस थ्री के मैट्रिक्स में इसकी डायमेंशन क्या आ गई, इक्वल टू थ्री। तो अब हम इसमें करें क्या, एन की जगह यदि हम थ्री पुट कर दें, इसको सिमेट्रिक की बात कर रहे हैं, तो नाइन माइनस थ्री क्या आ जाएगा, six upon two equal to three. तो यहाँ से हम यहाँ से डायरेक्ट एन की वैल्यू पुट करके भी देख सकते हैं, हालांकि इसके बाद हम क्वेश्चन भी करेंगे आगे। और सिमेट्रिक मैट्रिक्स दे रखी है तो उसमें क्या होगा हमारा, सिंपली जो डायगोनल में है उनमें जीरो की जगह नॉन जीरो एलिमेंट आते हैं। हमेशा याद रखें यहाँ पे हमेशा रियल एलिमेंट आएंगे जब बात होगी सिमेट्रिक मैट्रिक्स की डायगोनल में, और यदि स्क्यू सिमेट्रिक है तो या तो इमेजनरी एलिमेंट आएंगे और या फिर हमारे आएंगे जीरो एलिमेंट, क्योंकि हम रियल नंबर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे इमेजनरी पॉसिबल नहीं है, तो ये जीरो एलिमेंट ही आएंगे। अब ये यहाँ पे जीरो एलिमेंट है क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे आप देखें तो आर की बात चल रही है सब जगह, आर की बात चल रही है तो रियल नंबर लेंगे तो आई तो आएगा ही नहीं डायगोनल में। तो इसमें हमारा होगा क्या, यहाँ पे कोई एक नंबर आ जाएंगे तो इसकी तीन रैंक और बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे जीरो की जगह कोई पर्टिकुलर नंबर आ जाएंगे अलग अलग। तो यहाँ पर ये तीन रैंक और हो जाएगी तो इसकी रैंक क्या आ जाएगी, सिक्स। हम इस फॉर्मूले में रख दें क्योंकि थ्री क्रॉस थ्री की एन मैट्रिक्स है, यानी कि एन की वैल्यू थ्री है, तो थ्री के स्क्वायर नाइन प्लस थ्री हमारा क्या हो गया, ट्वेल्व अपॉन टू सिक्स, यानी कि इसकी डायमेंशन सिक्स आ जाएगी। तो इस तरीके से हम डायरेक्ट फॉर्मूला याद करके किसी भी एन क्रॉस एन मैट्रिक्स की सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो उसकी डायमेंशन निकाल सकते हैं। सिंपली हमें एन क्रॉस एन में एन की वैल्यू रखनी है और डायरेक्ट वैल्यू आ जाएगी। डायमेंशन ऑफ नल मैट्रिक्स हमारी जीरो होती है, ये सभी को पता है। एन जितनी भी हमारी नल मैट्रिक्स होती है उनकी डायमेंशन क्या होती है, हमारी जीरो होती है। बात करेंगे क्यूसेंट स्पेस की। क्यूसेंट स्पेस सबसे पहले यदि आपको डिटेल में थ्योरी पढ़नी हो, हालांकि CSIR NET में इसकी थ्योरी नहीं आती तो, और थ्योरी पे बेस कभी क्वेश्चन भी नहीं आया तो मैं इसकी थ्योरी पे नहीं जाऊंगा। यदि आप देखना चाहते हैं तो वीडियो पोस्ट करके इसका फोटो लेके इसे पढ़ सकते हैं, और बुक्स में आपको और भी अच्छी थ्योरी मिल जाएगी, आप उसमें भी पढ़ सकते हैं अपनी BSc की बुक्स में। ठीक, अब बात करते हैं डायमेंशन होता है क्यूसेंट स्पेस होता क्या है। जो, जो भी हमारा यदि कोई वेक्टर स्पेस वी वाई डब्ल्यू की फॉर्म में रिप्रेजेंट हो, इसी तरीके के स्पेस को क्या कहते हैं हम, क्यूसेंट स्पेस कहते हैं। और इसमें इसका ऑपरेशन किस तरीके से लागू होते हैं, वी वन प्लस डब्ल्यू, यहाँ पे डब्ल्यू सब स्पेस है, वी वन वी टू हमारे वेक्टर स्पेस हैं कोई दो, तो V one plus W plus V two plus W को इक्वल करके लिखेंगे तो डब्ल्यू हमारा एक बार आएगा तो V one plus V two आ जाएगा। एक्सटर्नल कॉम्पोजिशन, ये हमारा इसका इंटरनल कॉम्पोजिशन होता है। एक्सटर्नल क्या होता है, alpha into U plus W equal to alpha U plus अल्फा डब्लू, तो इस तरीके से ओपन हो जाता है। ये इसका एक्सटर्नल कॉम्पोजिशन। हालांकि इसके थ्योरी पे हमारा क्वेश्चन नहीं था। क्वेश्चन क्या आता है, dimension of a quotient space. तो हमेशा याद रखें dimension of a quotient space क्या होता है, number of linear independent condition. अब यदि हमें बात करें dimension of a sub space की करी थी जैसे हमने बात, तो उसमें क्या करा था हमने, वेक्टर स्पेस की डायमेंशन में से हम क्या कर देते, लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन को घटा देते थे, ठीक, एल आई को घटा देते थे, तो हमारी किसकी डायमेंशन आ जाती थी, डब्लू की, ठीक। अब यदि हम बात क्या करें, हम इसके रिवर्स करें, क्या करें, एल आई को तो इधर की तरफ ले आए, डायमेंशन ऑफ डब्लू को इधर ले जाएं, तो L I linear independent condition equal to क्या हो जाएंगी, dimension of V minus dimension of W. ये मैंने क्यों बताया, यदि हमें वी और यू वेक्टर स्पेस और सब स्पेस की डायमेंशन दी गई है तो इन दोनों को आपस में माइनस करें और हमारी क्यूसेंट स्पेस की यानी कि number of linear independent condition हमें फाइंड आउट हो जाएंगी। और यदि हमें क्या गिवन हो, केवल लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन गिवन हो, जैसे कि इस क्वेश्चन में गिवन है, तो हम direct number of linear independent condition देखेंगे, वही हमारी क्या हो जाएंगी, क्यूसेंट स्पेस की डायमेंशन हो जाएगी। जैसे हमारा वी क्यूब ओवर आर हमारा क्या है, हमारा एक वेक्टर स्पेस है डब्लू, एक सब स्पेस है ए बी सी, जहाँ पे लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन है A plus B equal to zero, then be the sub space of V. हमारे क्या बताया गया, डब्लू हमारा सब स्पेस ओवर वी है, देन हमें डायमेंशन किसकी दिखानी है, क्यूसेंट स्पेस की। और क्यूसेंट स्पेस की डायमेंशन क्या होती है, number of linear independent condition. अब यहाँ पे लीनियर इंडिपेंडेंट कंडीशन कितनी है हमारी, वन, तो डायरेक्ट इसका dimension of a quotient space हमारा क्या हो जाएगा, वन। ठीक, तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को करते हैं। तो ये था हमारा जो टॉपिक हमारा लास्ट वीडियो में रह गया था, ये मैंने शॉर्ट में ले दिया। इसके बाद हमने लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, have a nice day.